हेलो गाईज आज हम एक बहुत छोटे से स्टॉक के बारे में डिसकस करने जा रहे हैं जिसका नाम है भेल ये स्टॉक दोस्तो लगबग बहुत उपर था और इसका जो लोईस्ट प्राइस है वो 20 रुपीज के आसपास है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको छोटी छोटी प्राइस वाले स्टॉक खरीदना पसंद है लेकिन दोस्तो ये चोटी छोटे प्राइस वाले जो स्टॉक है आपको ज़्यादा नुकसान भी दे सकते हैं इसलिए आप जब भी इन्वेस्टमेंट केजे तो अच्छे स्टॉक में अगर आप इन्वेस्टमेंट करोगे तो ह हो सकता कि मार्केट गिर रहा लेकिन आने वाले दिनों में वह आपको रिकवर भी करके देगा अब देखें यह स्टॉक को मैं एक्जामपल लेता हूं मैं यह नहीं बोर रहा हूं कि भेल घटिया सेयर है यह खराब है ठीके मैं आपको बस समझाने का खोशिस कर रहा हूं अब कुछ भी हो सकता है थोड़ा बहुत नुकसान होगा आपको तो इसलिए मैं आपको सबसे पहले यह बात बता देना चाहता हूं कि कोई भी छोटा स्टॉक खरीदने से पहले आप एक बार जरूर सोच लिजेगा क्योंकि यह छोटा स्टॉक न जब गिरेगा न तो आपका प रूपीज नहीं था 22 रूपीज का असपास यह लविश लगाया था और उसके बाद 21.50 का लविश लगाया था और अब भी जो है थाटी रूपीज को लगबग टच करने जा रहा है मतलब काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो क्या हमें यह स्टॉक खरीदना चाहिए अगर खरीदना भी चाहिए तो कौन सप्राइस पर खरीदना चाहिए या हमें अवोइड करना चाहिए तो किसी भी कंपनी में हमें पैसा लगाने से पहले यह तो जरूर चेकर लेना चाहिए कि भाई उसका EPS क्या है EPS का मतलब होता है Earning Per Share अब Earning Per Share क्या होता वो मैं आपक कितना तक मिल सकता है तो आपको जहां Rate of Interest Extra मिलता है मतलब यह जादा मिलता है पहले वाले से तो आप उसके पास जाना पसंद करते हो अगर इससे भी जादा यह दे रहा तो आप इसके पास जाना पसंद करते हो तो उसी तरीके से दोस्तो हम देख रहे हैं EPS मतलब Earning Per Share वो क्या आसपास ठीक है और यह जो 2 है उसके बाद EPS मिस्ट बाई 35 उसके बाद यहां देख लिए हैं 25 क्या आसपास है तो लगबग अगर अभी भी हम देखे तो कंपनी नुकसान में चल रही है और उसके बाद देखे उपर में हम चलते हैं तो cost of revenue cost of revenue लगबग 21% क्या सपास तो वहाँ year on year में घाटा ही हो रहा है यहाँ पर देखे लिए revenue में देखे सकते हैं 22% है net income में देखे लिए 17% के आसपास और अब भी तो इसका sales में भी गिरावट देखने को मिल रहा है अब हम चेक करेंगे ठीक है अब हम चेक करेंगे कि जिस price पर यह चल रहा है around 27 रुप मतलब की भेल का वर्थ आपको बताया जारा ठीक है the stock ratio of 19.14 is currently trading slightly above its industry pairs ratio ठीक है दोस्तों यहाँ पर आपको बताया जारा pairs ratio मतलब इस company के जितने भी साथ ही है मतलब इसी segment में जितने भी company काम कर रहा है उसके हिसाब से यहाँ पर बताया जारा 14.33 के हिसाब से आपको बताया जारा which means if you buy bail electronic today you'd be paying a relatively fair price for it मतलब कि दोस्तों आप एक अच्छे price पर खरीद रहे है उसको इसका मतलब है आप एक अच्छे price पर खरीद लो अब भी देखे 20 का lowest बनाया था और 27 के आसपास है तो यह कोई price अकर आप देखोगे तो बहुत अच्छा है कि दोस्तों यह लगब आपको थोड़ा थोड़ा करके पैसे लगाना बिल्कुल थोड़ा थोड़ा यह सब्सक्राइब करोना और हावी हो जाता तो हमें क्या मिलेगा एक और opportunity मिलेगा नीचे वाले price पे खरीद देने के लिए अब भाइब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बोलते हैं मैं तो यह चेक करना चाहता हूं कि क्या यह stock खरीद ने कर लायक है तो सबसे पहले हम यहापर check करेंगे दो तो तो यहां पर देखिए future में मतलब कि इसका जो stock price future में कहां और कैसे हो सकता है वो हम देखते हैं ठीक है the future of will is excellent till 2021-2022 ठीक है दोस्तो it has enough order to get sufficient bread and butter अब यहां पर bread and butter क्या इंडिगेट कर रहा है दोस्तो company का survival मतलब हाँ सही तरीके से company चलेगी 2021-2022 के इस आपसे बताया जारा कि आने वाले दिनों में यह जो company है excellent performance कर सकती है बट दोस्तो यहां पर एक problem है जो इसका core business है उसमें थोड़ा बहुत problem आपको देखने को मिल सकता है तो इसका जो core business है दोस्तो वहाँ पर यहां देख सकते हैं but seeing the market of thermal power plant in future risk of losing core business is high मतलब कि दोस्तो यह core business को खो सकता है तो वहाँ पर इसको थोड़ा बहुत नुक्सान का सामना करना पड़ सकता है इस वज़े से अगर आप इस stock को खरीते हो तो मुझे नहीं लगता कि आपको bulk quantity में करना चाहिए क्योंकि कुछ ऐसे लोग है बहुत सारे पैसे लगा देते हैं और जब फस जाते हैं तो फिर सोचते हैं निकलने के लिए तब बहुत ज़्यादा late हो चुका होता है लेकिन फिर भी company जो है काम कर रही है however effort are being made to minimize cost मतलब कि दोस्तों जो cost वहाँ लगता है ना maintain करने के लिए अब जैसे के depreciation नहीं देख लिए वो क्या होता है दिन पर दिन मतलब बढ़ती जा रहा जो कि company के लिए सई नहीं है बिल्कुल गलत है तो वो नहीं बढ़ना इस वज़े से company में जादा जादा नुकसान देखने को मिल रहा है तो हमें जो analyze करना था वो हमने कर लिया अब हम देखते हैं जो बड़े लोग है जो analyst है जो बड़े बड़े लोग है उनका क्या कहना है ऐसे stock क्यों पर ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं 5 में 2020 क 12 o'clock के आसपास यह बताया जा रहा था कि जो भेल का target बताया जारा वो दोस्तो 37 रुपिस के आसपास है और यह 20 रुपिस के आसपास है दोस्तों अगर 37 मान लिजे 40 तो हो सकता पैसे आपको double करने की चमता रखता हो लेकिन अभी जो यह stock है already मान लिजे की already मान लिजे 27 यहाँ पर 2020 में बताया है कि आपको कि इसको आपको क्या करना है लोड करना है। ठीक है 24 रुपिस के आसपास है और stock जो है already 27 रुपिस के आसपास चल रहा है तो मैं आपको यह बताना चाहता हो की stock में आपको daily जो आपको मान लिजे 4 या 5 परसेंट का आप पर सरकीट देख तो अब भी कोरोना वाइडस का उतना बड़ा ही इंपक्ट देखा जाएगा शेयर मार्केट में इसलिए यहाँ पर आपको बताया गया है होल्ड करने के लिए अगर हम कंपनी की financial condition देख लेते हैं भाई financial condition अगर देख लेते हैं जो management का क्या efficiency है तो उसमें देखे तो सब कुछ अगर return on asset ही देखते हैं तो सही है क्योंकि इसके बहुत सारे ऐसे business हैं जो ऐसे ही मतलब की पड़े हुए है तो उनको क्या दिया जा रहा है दोस्तों दूसरों को utilize करने के लिए तो वहां से इसको थोड़ी बहुत क्या हो रहा है improvement और मालीजे क हम देखेंगे तो कुछ भी हो सकता अगर यहां से नीचे गिरा तो minus हो जागा अगर उपर गया तो plus भी हो सकता है मतलब यह middle में ठीक है और उपर से return on capital देखते है तो negative में है 6.8 के आसपास जो के सही नहीं है बिल्कुल नहीं है दोस्तों fixed asset भी अभी सही नहीं है दोस्तों लेता हूं एक मिनट यह quarter result है यह one year का result है तो sales में अगर हम देखते हैं तो one year में लगबग 23% के आसपास नुकसान हुआ है और अभी देखते हैं दोस्तों तो 10% के आसपास company को नुकसान हुआ ठीक है यह रहा 10% के आसपास लेकिन अगर फिर भी हम नीचे देखते हैं नीच अब आ जाते हैं हम देख लेते हैं नीचे net profit पर देख लेते हैं तो यह जो one year का line है यहां पर लगबग 17% का negative return है और यहां पर देख लेते हैं तो 233% का profit है इसके वज़ा से company में थोड़ा बहुत आपको हल चल और profit देखा जा रहा है तो मैं नहीं चाहता है कि अगर पैसा लगाते हैं हो सही है लेकिन बहुत जादा पैसा लगाना गलत होगा मेरे तरफ से ठीक है तो कुछ भी करने से पहले प्लीज आप अपने financial advisor से एक बर जरूर consult कर लिजे और यह जो दोस्तों कोरोना का अभी time चल रहा इस time मुझे लगता है कि थोड़ा बहुत हमें conscious होना चा ठीक है तो अब आते हैं मुद्दे की बात पर अगर आपको demand account open करना है तो दोस्तो एंजल ब्रोकिंग में आप अपना demand account open कर सकते हैं जो description में आपको link मिल जागा बिल्कुल free of cost आपका account open होगा दोस्तों अगर आप delivery में काम करते हो तो यहाँ पर आपको free of cost जो है आपको 1 जो यहाँ पर ब्रोकरेज नहीं लगेगा और आप एंजल ब्रोकिंग के बारे में सोच सकते हो यहाँ पर आपको जो safe रहेगा account यहाँ पर safe रहेगा और हो सकता है दोस्तों यहाँ पर automatic जो आपको यह दिया जाता support लेबल दिया जाता माली आपको कौन सा stock खरीदना है कौन आपसा stock नहीं खरीदना वह एंजल के तरब से आपको support दिया जगा automatic जब उनका होता है तो दोस्तों वह आपको खुद देता है तो description में लिंक है आप वहाँ से जाके अपना डिमेट अकाउंट बेलकुल free of cost ओपन कर सकते हैं